श्री शिवाय नमस्तूर्ण सोला सुंगार सबकी डिजाइन अलग अलग होती है केवल सोला संधार में से एक संधार इसा है जिसकी डिजाइन में बदली है वो है मांग का सिंदूर कुंकुं एक जैसे से मांग का सिंदूर मांग की कुपू मांग में लगने वाला कुंपू इसकी डिजाइन कितनी बदल गई लोगों की जिंदगी में मंगल सूत्र की डिजाइन बदल गई चूड़े की डिजाइन बदल गई कुंडल की नतनी की बेंदा की सब की डिजाइन बदली टीकी की भी डिजाइन बदल गई पर नहीं बदली तो मांग के संदूर कंकू की डिजाइन नहीं बदली क्योंकि इस डिजाइन को तो परमात्मा ने छाप कर भेजा है तो इसको बदलना भी मुश्किल है वो नहीं बतल सकते मंगल सुत्र के दाने एगवार निकल जाएगे ना चलेगा नाक की नथनी एगवार निकल जाएगी ना चलेगे बिचुडी जल्दी बाजी में कहीं निकल जाएगे ना चलेगे बिंदी कहीं निकल जाएगे ना चलेगे हाथ का चुड़ला कहीं निकल कर रखा गया ना चलेगा पर मांग का सिंदूर कभी भी मांग से नहीं निकलना चाहिए इश्यू महापुरा के दाना अब सोला शंगार में से एक शंगार एसा है मांका सिंदूर जिसमें कोई भेद नहीं है करोड़ पती माता भी अपने सिर में लगाती है और ये सब्जी बेचने वाली भी अपने सिर में लगाती है वो सिंदूर ने समायंता बना कर रहा एक ब्रहामन की घर की माता भी सिर्फर लगा रही है तो एक वेश्च के घर की माता भी सिर्फर लगा रही है तो एक शुत्र के घर की माता भी अपने सिर्फर लगा रही है सारा शंगार पैसे के बल पर उंचा नीचा हो सकता है मंगल सुत्र पैसे के बल पर उंचा नीचा हो सकता है हाग के चुड़े पैसे के बल पर उंचे नीचे हो सकते है पाउं की पायल पैसे के बल पर उंचा नीचा हो सकता है केवल मांग का सिंदूर कुम कुम ये पेसे के बल पर उंचनी चनी होता ये गरीब और अमीर सब की समता बता देता है कि यहां सब बराबर हैं मांग के सिंदूर के आगे कुमकुम के आगे सब बराबर है कि इतनी बड़ी बात रामचेत मनस में आती है थोड़ा ध्यान लगा कर सुनना मेरे धान पे कटूरे वाले उस्ता चथिस गड़वासी सबले बढ़िया जमके वोलो जरा सबले बढ़िया 36 गड़िया तो मेरा 36 गड़वालों से निवेदान है और जितने लोग टीवी के माध्यम से कता सुन रहे हैं अपने जीवन में एक बात उतार कर रखना रामचित मानस की रामचित मानस में पूंगी है रावन की ओर देखा लंका की ओर देखा और लंका की ओर देखा रामजी ने हनमान जी को समझोता करने के लिए वेज़ा जाओ हनमान जरा समझोता करना है रामण से इतने में जामन्त अंगत और जितने बानर थे वो बोलते हैं प्रभु काय को समझोते की बात करते हो मिटा देते हैं उस रामण को देदी नहीं लगेगी चुटकी भर में उस रामण को मिटा देगे चुटकी भर में रामण को मिटा देगे रवन को मिटाना सरले पर जो यह मंदोदरी में मांग में संदूर धारन करकर रखा है जो मंदोदरी अपनी मांग में कुंकुं धारन करकर रखी हैं इसका सोभागे के सामने है और इसका जो भजन है इसका जो आनंद है इसका जो इस्मर्न है वो इतना प्रवल है कि उसको मिटाना कठा एक बात कहना चाहूँगा बहुत अच्छे से आदर्निय ग्रहमन्त्री जी हमारे यां कठा में श्री तामर द्वच साहू जी यां बेठे हुए है आप तो आज आये हैं पर आपके घर से जो बाईसा हैं आपकी जो धर्मपत्री है हमारे लिए तो माता के तिल्ले हैं हमने देखा कल वी परसो वी दो दिन से हम लगातार देख रहे हैं कहीं कहीं के दूसरे मन्त्री की अगर पत्नी होती ना तो तीन घंटा कथा में नहीं बेटती पर हमने ये चीज़ देखी है कि वो साथ पांच दिन की कथा में दो तीन दिन लगातार कथा का रस्तत्व ग्रण कर रहे हुआ हम कहना चाहेंगे संकून अभिष्व के सनातनियों को एक बात बताना चाहेंगे कि पती जब घर से बहार निकलता है पती जब अपना घर छोड़ पर किसी मार्ग की और आगे बढ़ता है तो उसके साथ में धरम पत्नी भले साथ नहीं रहती हो पर उसके मांग में जो सिंदूर रहता है ना उसकी चमप पती के साथ हर पल रहती है ये निश्चिता उसके भप्टी का बल उसके भजन का बल उसके स्मरन का बल अभी अभी आपने तुलसी जी और सालिगरम की साजी जी कर यह भी बोलो सही है एक आदसी पर अभी तुलसी जी का भ्याओ भगवान सालिगरम की साथ लट्टकोपाल के साथ करा होगा ज़रा विचार करना उस जलन्धर को मारने के लिए देवतां के पसीने चूड़ गये थे क्यों क्यों कि ब्रंधा के माथ्य का जो फिरन था लख आए इसलिए जलन्धर क्वारने को कि भूति फिर करा क्या गया कि इसके सातीत्व को दिगाया जा और सातीत्व को दिगाने के लिए भेजा जब उसका सातीत्व दिग गया सातीत्व तूड गया तब जलंधर के प्राणों को हरा गया फिर निवेदन करूंगा मेरी जितनी माताईया बेठी है जितनी मेरी बेहन बेटी है जितनी मेरी जीजियां बेटी हुई है जितनी मेरी बेटियां बेटी हुई है निवेदन करूंगा मंगल पानिगरन संसकार होने के बाद में विवहा हो जाने के बाद में अपने मस्तक पर मांग में भले आजकल तो फेशन हो गया जादा सिंदूर नहीं लगाती है माता है कुंकु नहीं लगाती है थोड़ा उनको एक अलग सप्थीद होता है तो उनको थोड़ा मेरा निवेदन है कि मेरी जीजियों से मेरी माताओं से मेरी बेटियों से निवेदन है शादी होने के बाद में मांग में और एक फिन निवेदन करूंगा वो वो पेंसिल जैसी नी पेंसिल जैसी नी सिंदूर तुमारे पती ने जिस समय तुम मंडव के अंदर बेटी थी और चांदी के सिक्के से कलदार से अंगूठी से डबी में से भर भर कर तेरी मांग में भरा था ऐसा सिंदूर तुमारी मांग में भरा होना चाहिए ऐसा भरा होना चाहिए आपके माथे के सिंदूर आपके मस्कत की कुंकू पर जो कुंकू आपने लगाया है जो मस्कत पर सिंदूर लगाया है है वो बड़ा हम सिंदूर और कुंकु का इसलिए बोल रहे हैं टीकी का इसलिए बोल रहे हैं क्योंकि टीकी तो आज के जमाने में तुम धूनते रहे रहा होगे एक छोटी सी पंखडी को भी काटते काटते जैसे माता की जूनीर है तो को निकालो फिर देखो बस एसी उत्ती छोटी सी ठीकी माता लगाती है उत्ती छोटी सी बिंदी लगाती है कि पूरा माता पर ढूंते दे जाओगे कि यह कि नीर पैचांट करना बारी पड़ता है निवेदा में बिंदी तुम लगा रहे हो कितनी बड़ी लगा रहे हैं उससे मतलब नहीं है पर मांग में थोड़ा सा संगुल थोड़ी सी दोली जो भी आप लगाते हो थोड़ा सा इस मांग में